जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। और आज के इस स्पेशल वीडियो में आप सभी का स्वागत है, जो कि खासकर आर्मी और ssc gd के अंतर्गत आने वाली फोर्सेस के रिटन एग्जाम्स के लिए बनाई गई है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो के लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके कितने क्वेश्चंस ठीक थे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, आज का क्वेश्चन नंबर वन है, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? ऑप्शन है आपके असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश या फिर कर्नाटक। तो क्वेश्चन नंबर वन का जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट करें। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि बिहू जो है वो असम का लोक नृत्य है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन का correct answer option A Assam. Next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, सती प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? सती प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है option C Lord William Bentinck. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three, Indian army की सर्वोच्च रैंक कौन सी है? ये दोस्तों क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है और ज़्यादातर आप सभी को इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो पता होता है, लेकिन आप एग्जाम में जाकर कंफ्यूज हो जाते हैं, जिसके कारण आप इस क्वेश्चन के लिए गलत करके आ जाते हैं। तो आज ध्यान से समझ लीजिएगा, मैं आपको बिल्कुल अच्छे से समझाऊंगा। अगर आपने ये वीडियो पूरी देखी तो आपका एक एक क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। तो इंडियन आर्मी की जो सर्वोच्च रैंक है दोस्तों वो है जनरल। ठीक है, यहाँ पर लेफ्टिनेंट जनरल, मेजर जनरल और कैप्टन पूरे के पूरे दिए गए हैं। अब मैं आपको इनकी सीनियरिटी से बता दूं कि जो कैप्टन है वो सबसे नीचे रैंक होती है, मतलब लेफ्टिनेंट से ऊपर, और कैप्टन सेकंड रैंक है। ठीक है, उसके बाद में आपका आपका आता है मेजर जनरल, जनरल, फिर लेफ्टिनेंट जनरल और उसके बाद में जनरल। तो इंडियन आर्मी की जो सर्वोच्च रैंक है वो है आपकी जनरल। ठीक है, जो कि इस समय जनरल मनोज मुकुंद नरवाणे भारतीय सेना के चीफ हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? ऑप्शंस हैं इंग्लैंड, अमेरिका, चीन या फिर दोस्तों नेपाल। तो कागज का जो आविष्कार हुआ था वो हुआ था चीन में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर ऑप्शन सी चीन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? ऑप्शंस हैं सिद्धार्थ, महावीर, अर्जुन या फिर गौतम। तो गौतम बुद्ध के जो बचपन का नाम था वो था दोस्तों सिद्धार्थ। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए सिद्धार्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपको बता दें कि इस वीडियो की अगर आप पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel Shiva online classes से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? ऑप्शन हैं आपके vitamin A, vitamin B, vitamin D या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों रतौंधी बीमारी जो है वो विटामिन ए की कमी से होती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही answer option A vitamin A. ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, पोंगल किस राज्य का लोक नृत्य है? ऑप्शन है आपके option A Goa, option B Manipur, option C Paschim Bengal and option D Tamil Nadu. तो दोस्तों जो पोंगल है वो आपका तमिलनाडु का लोक नृत्य है और पोंगल यहाँ का एक प्रमुख त्योहार भी है। ठीक है, अगर त्योहार आता है फिर भी तमिलनाडु और अगर ये लोक नृत्य आता है फिर भी तमिलनाडु ही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? ऑप्शन आए रजिया सुल्तान, बेगम अख्तर, झांसी की रानी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन ए रजिया सुल्तान। ठीक है, भारत की जो पहली महिला शासक थी उनका नाम था रजिया सुल्तान और उन्होंने अपना जो राज किया था वो दिल्ली पे किया था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ऑप्शंस हैं अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ उन्नीस एंड ऑप्शन डी है आपका उन्नीस सौ पाँच। तो दोस्तों जलियांवाला बाग जो हत्याकांड था वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के लिए हुआ था। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ उन्नीस। ठीक है, तो आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा ऑप्शन सॉरी क्वेश्चन दस, उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस छोड़ने के बाद किस दल की स्थापना की थी? ऑप्शन है आपके फॉरवर्ड ब्लॉक, स्वतंत्र ब्लॉक, मुस्लिम लीग या फिर अभिनव भारत। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है ऑप्शन ए फॉरवर्ड ब्लॉक। उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने कुछ कारणों से कांग्रेस को छोड़ दिया था, उसके बाद में उन्होंने अपने नए दल की स्थापना की थी जिसका नाम था फॉरवर्ड ब्लॉक। तो ये थे आज के दस क्वेश्चन। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों यार वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कर दिया करें, क्योंकि मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूं तो आपका इतना तो फ़र्ज बनता है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि आप देख रहे हैं व्यूज़ बहुत ही कम आ रहे हैं। मैं आपके लिए बहुत मेहनत करता हूँ, पचास से सौ क्वेश्चन देखता हूँ तब मैं आपके लिए दस क्वेश्चन सेलेक्ट करता हूँ। ठीक है, तो यार वीडियो को शेयर करना ना भूलें और जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं एक लाइक कर दिया करो, क्योंकि लाइक करने से कुछ नहीं जाता है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।